Hello students, welcome to UPCISS O level M4 R5 series का लेक्चर नंबर 51 है। और जैसा कि आप लोग को पता है कि अभी तक हम अपने पिछले वीडियोस में O level M4 R5 के चार चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और ये चार चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। फिर यहाँ पर हमारे दो चैप्टर बचते हैं, chapter number five security and future of IoT ecosystem और अगला chapter chapter number six soft skill and personality development. तो देखिए यहाँ पर ये दोनों जो चैप्टर हैं ये पूरी तरीके से थ्योरी पर बेस्ड हैं। यहाँ पर ये भी आपका थ्योरेटिकल चैप्टर है और ये भी थ्योरेटिकल चैप्टर है। तो चैप्टर नंबर सिक्स से जो है यहाँ पर क्वेश्चन देखने को हमें मिल जाते हैं, लगभग सात से आठ क्वेश्चन देखने को मिल गए थे इस बार, ठीक है। लेकिन जो हमारा चैप्टर नंबर फाइव है इससे दो या तीन क्वेश्चन ही हमें केवल देखने को मिलते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर जो चैप्टर नंबर एट है ये काफ़ी ईजी है क्योंकि यहाँ पर soft skills and personality development से रिलेटेड है, जिसमें यहाँ पर मतलब एक तरीके से कह सकते हैं ये कंप्यूटर से रिलेटेड खास नहीं है। बाकी यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं जैसे कम्युनिकेशन एंड राइटिंग स्किल्स में आपको रिज्यूम बनाना, लेटर लिखना, रिपोर्ट लिखना, प्रेजेंटेशन वगैरह बनाना, यानी कि इनको कॉपी पर लिखना और कंप्यूटर पर लिखना, कुल मिला के दोनों तरीके से आना चाहिए। Interview skills and body language, ये सारी चीज़ें हैं। सेल्फ मोटिवेशन, ये सब जो है ये आप पढ़ सकते हैं और इसके हमने नोट्स भी आप बना दिए हैं, ये नोट्स जल्दी ही अपलोड हो जाएंगे। फिलहाल जो चैप्टर नंबर फाइव हमारा है इसके नोट्स हमने अपलोड कर दिए हैं और ये चैप्टर जैसा कि हमने बताया दोनों जो है ये थ्योरेटिकल बेस है। तो यहाँ पर आप जो है नोट्स हम आपको बता देते हैं कहाँ से डाउनलोड करना है और ये दोनों ही चैप्टर आपको अपनी तरफ से पढ़ लेने हैं, समझ लेने हैं, ठीक है। अभी फिलहाल यहाँ पर हम ब्रीफ में ये नोट्स जो है एक्सप्लेन कर देंगे। इसमें जो मेन मेन पॉइंट है जो थोड़ा सा समझने और समझाने वाले हैं उनके बारे में यहाँ पर हम अभी एक्सप्लेन कर देंगे। बाकी यहाँ पर आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे तो एक ही वीडियो में इस वाले चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कि इसके जो नोट्स हैं वो कैसे आपको डाउनलोड करने हैं और उसी तरीके से चैप्टर नंबर सिक्स के भी डाउनलोड करने हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर चैप्टर नंबर फाइव के नोट्स डाउनलोड करते हैं। उसके लिए आपको चले जाना है U P C I S S YouTube dot com इस वेबसाइट पर आना है, नोट्स में चले आना है। सारे नोट्स आपको नोट्स में ही मिलेंगे, चाहे वो टैली हो, o level हो, ट्रिपल सी हो, कोई भी। तो यहाँ पर आपको o level स्टडी मटेरियल इसको सिंपली ओपन कर लेना है और लास्ट में यहाँ पर चले आना है। लास्ट में आपको एम फोर आर फाइव के नोट्स मिलेंगे, बाकी एम वन एम टू इसी पेज में है, ठीक है। M one M two M three सारा कुछ इसी में है। तो ये चैप्टर नंबर फाइव आपका है, सिंपली यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे। ये आपका डाउनलोड हो रहा है और ये डाउनलोड हो चुका है। क्लियर है। तो ये डाउनलोड हो गया। तो यहाँ पर इसमें टोटल सेवन पेज हैं। यहाँ पर जैसा कि हमने बताया ये छोटा सा चैप्टर है तो यहाँ पर सात ही पेज के नोट्स हैं इसमें और ज़्यादा कुछ खास नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारा सबसे पहले क्या है, पहला टॉपिक है हमारा need of security in IoT, यानी कि हमें iot में Security की ज़रूरत क्यों है। तो देखिए कोई भी फील्ड हो हमें Security की ज़रूरत तो होती ही है और वही सब छोटी छोटी बातें इसमें बताई गई हैं, क्योंकि आजकल का जो हमारा मतलब बिजनेस है वो सब पूरी तरीके से साइबर पर डिपेंड है, यानी कि इंटरनेट पर डिपेंड है। तो वहाँ पर हमें Security का भी ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं ताकि हमारा डेटा जो है वो लीक ना हो, चोरी ना हो। और यहाँ पर बताया गया है कि साइबर में यानी कि इंटरनेट में अलग अलग तरह के अटैक होते हैं, जैसे हैकिंग हो गई, वायरस हो गया, डेटा लॉस हो गया, डेटा मॉडिफिकेशन हो गया, आइडेंटिटी थेफ्ट्स हो गया, डी अटैक हो गया। तो इन टॉपिक को देखिए हमने आगे एक्सप्लेन भी किया है कि हैकिंग क्या होती है, हैकर क्या होते हैं, ठीक है, डीडीओएस अटैक क्या है, ये सारी चीज़ें हमने इसी नोट्स में एक्सप्लेन की हैं आगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस डेफिनेशन को आराम से पढ़ करके समझ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। साइबर अटैक क्या होते हैं, तो साइबर अटैक के बारे में बताया गया है, साइबर अटैक कितने टाइप के होते हैं, कैसे कैसे होता है, उनसे कैसे बचा जा सकता है, ये सारी चीज़ें इस नोट्स में है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले हैकर की बात की जा रही है, हैकर कौन होते हैं, तो हैकर यहाँ पर तीन तरह के होते हैं, white hat hacker, black hat hacker and grey hat hacker, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रे हैट हैकर। अब ये हैकर एक्चुअली देखिए, हैक, जो हैकर है ये कोई व्यक्ति यानी प्रोग्रामर या कंप्यूटर इंजीनियर ही होता है। और यहाँ पर अगर तीन ये अलग अलग कैटेगरी हैं तो ये तीन अलग अलग इंसान नहीं होते हैं, ठीक है, मतलब ह्यूमन एक ही हो सकता है, कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, कोई एक बंदा है तो वो बंदा जो है वो व्हाइट हैट हैकर भी हो सकता है, ब्लैक हैट हैकर भी हो सकता है और ग्रे भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है वो किस तरह के काम करता है। अगर वो ऐसी हैकिंग करता होगा जिससे कि सामने वाले का नुकसान हो जाए, ठीक है, तो वो कहलाएगा ब्लैक हैट हैकर। और कितना बड़ा नुकसान, अगर ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो वो ब्लैक हैट हैकर की कैटेगरी में आएगा। और अगर हल्का फुल्का नुकसान कर रहा है या सिर्फ दूसरे को, सामने वाले को परेशान ही कर रहा है तो वो आएगा ग्रे हैट हैकर में, ठीक है। और अगर वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है बल्कि उसकी हैकिंग की वजह से सामने वाले का फायदा हो रहा है, बेनिफिट हो रहा है, तो वो व्हाइट हैट हैकर की कैटेगरी में आएगा, जिसे इथिकल हैकर भी कहा जाता है, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, मतलब हैकर और यहाँ पर उससे बेनिफिट होगा, ऐसा क्यों है, तो देखिए मान लेते हैं कि हमने एक अपनी वेबसाइट बनवाई कोई भी, ठीक है, तो या वेबसाइट बनाई या कुछ भी है, तो उस वेबसाइट में बहुत सारी बग्स ऐसी होती हैं जिसके जरिए जो आ, हमारे ब्लैक हैट हैकर होते हैं, ठीक है, वो हमारी वेबसाइट को हैक करके मतलब उसमें से नुकसान हमें पहुंचा सकते हैं वेबसाइट को। लेकिन हम क्या करेंगे, व्हाइट हैट हैकर को बताएंगे कि आप हमारी वेबसाइट को हैक कीजिए, यानी कि ऐसी बग ढूंढिए जहां से उसे हैक किया जा सकता है, और वो हमें बता देंगे तो हम क्या करेंगे, अपनी वेबसाइट में उन Security पहलू पर ध्यान रखेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारी वेबसाइट और ज़्यादा सिक्योर रहेगी। क्लियर है। तो ये होता है white hat hacker and black hat hacker में डिफरेंस। और जो ग्रे हैट हैं ये दोनों में आते हैं, कभी वो ऐसा काम करते हैं जो कि कानून के नज़र में मतलब गलत होता है और कभी ऐसा काम करते हैं जो सही होता है। तो कुल मिला के यहाँ पर तीन टाइप के हैकर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई, हैकर जो है वो तीन तरह के होते हैं, ठीक है, white, black and grey hat, clear है। और ये बंदा एक ही होता है, मतलब वो व्हाइट हैट हैकर भी हो सकता है, ब्लैक हैट भी हो सकता है और ग्रे हैट भी हो सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है वो किस तरह से हैकिंग करता है, मतलब किस तरह के हैकिंग के काम करता है। फिर यहाँ पर type of cyber attack, cyber attack में मेलवेयर अटैक हो गया। मेलवेयर अटैक के बारे में डिटेल में यहाँ पर बताया गया है कि ये किस तरह से अटैक करता है और इससे क्या नुकसान होता है। फिशिंग अटैक, फिशिंग अटैक्स, ठीक है। और फिर यहाँ पर DDoS attack, DDoS attack यानी कि डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विस, ठीक है। तो ये आप पढ़ सकते हैं इसको पूरा डिटेल में, यहाँ पर हमने जो है इसकी डेफिनेशन दे दी है। फिर उसके बाद है एसक्यूएल इंजेक्शन अटैक। अब ये क्या होता है, तो एसक्यूएल देखिए ये जो है हमारी एक लैंग्वेज होती है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, जो कि एक डेटाबेस लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो जो हैकर होते हैं या जो मतलब अटैकर होते हैं वो क्या करते हैं, एसक्यूएल इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें इसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करके डेटाबेस को हैक करते हैं, जिसके जरिए वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ें हैं। फिर यहाँ पर brute force attack, brute force attack basically यहाँ पर इसके बारे में देखिए, यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। ये डिक्शनरी अटैक भी इसको कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इसमें पासवर्ड जो होता है उसका कई सारे लेटर को लेकर के उसके कॉम्बिनेशन से बार बार ट्राई किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर how to avoid cyber attack, यानी साइबर अटैक से हम बच कैसे सकते हैं, तो ये सारे यहाँ पर टॉपिक हमने इसमें आपको बता दिए कैसे कैसे बचा जा सकता है, इसको आप आराम से पढ़ करके समझ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाद में आप ये मत कमेंट करना कि सर आप यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। देखिए इसमें कुछ एक्सप्लेन करने वाला है ही नहीं, ठीक है। सारे पॉइंट आपको पढ़ करके आसानी से समझ में आ जाएंगे, तो इसलिए यहाँ पर इसको हम पूरा नहीं पढ़ रहे हैं, वरना फिर ये पूरी एक, एक तरह से। फिर यहाँ पर अगर बात करें artificial intelligent and machine learning की, तो यहाँ पर इसको भी हमने एक्सप्लेन कर दिया है दोनों को। पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट क्या है, फिर यहाँ पर मशीन लर्निंग को एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। तो ये आप पढ़ सकते हैं, और अगर कभी कोई दिक्कत होती है तो आप यूट्यूब पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, मशीन लर्निंग या एक आध वीडियो इधर उधर से भी देख सकते हैं। ये इन टॉपिक को आप समझ लें, ठीक है। बाकी इस चैप्टर से हमने बताया कि दो तीन नंबर का आपसे पूछा जाता है और ये पूरी तरीके से थ्योरेटिकल बेस है, क्लियर है। तो यहाँ पर आई थिंक आपका जो चैप्टर नंबर फाइव है, ये यहाँ पर हमने आपको नोट्स इसके प्रोवाइड कर दिए हैं, आप इसको पढ़ करके आराम से समझ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगली वीडियो में हम चैप्टर नंबर सिक्स जो हमारा soft skill and personality development है, इसको पूरा एक ही वीडियो में इसको भी कंप्लीट कर लेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ पर O level M four R five के जो आगे के हमारे इसमें प्रैक्टिकल क्लासेस बाकी हैं, जिसमें हम लगभग ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव प्लस प्रैक्टिकल क्लासेस देखेंगे। प्रैक्टिकल क्लासेस का मतलब ये है कि मतलब अभी तक हमने सेंसर वगैरह पढ़े हैं, उनका यूज करके जो जिस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे अगर आपको डेमो के लिए दिखाएं तो यहाँ पर आप नीचे बढ़ेंगे तो देखिए ये क्वेश्चन है। जैसे पहला क्वेश्चन है interfacing LED, light emitting diode blinking LED, मतलब ब्लिंकिंग एलईडी का एक प्रोग्राम बनाना है सिंपल सा, ठीक है, जिसमें हमें जीपीआईओ यानी general purpose input output pin का यूज करना है, यानी डिजिटल पिन का सिंपल यूज करना है। तो देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, हम पढ़ तो चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन जब इस तरह से पूछे जाएंगे तो यहाँ पर इसके लिए भी हमें प्रिपेयर रहना है। हालांकि ये अब इसमें क्या होगा, सिंपली एक एलईडी को ब्लिंक करवाना है और कुछ नहीं करवाना है, मतलब सिंपल सा प्रोग्राम है, इसको हम कई बार समझ चुके हैं, मतलब पहले ही हमने सबसे पहले इसी को देखा था। तो ये सब चीज़ें हैं, तो इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में जो है पूछे जाते हैं और इनको हमें कंप्लीट करना है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.